नमस्ते फ्रेंड्स, gardeningwithvandana में आपका स्वागत है। गुलाब के पौधे हम सभी की बगिया में एक दो करके ऐसे लगे रहते हैं और हमारा प्रयास रहता है कि ये बगिया हमारी एकदम हरी भरी रहे और गुलाब की जो बगिया है वो उसमें फूल बहुत अच्छे आएँ, क्योंकि गुलाब के फूलों को देखकर एकदम मन अच्छा हो जाता है। और इसी प्रयास में हम, मैं भी रहती हूँ और आप सब भी इसी प्रयास में रहते होंगे और शायद इसी लिए आप ये वीडियो भी देख रहे हैं कि आपको के जो गुलाब हैं वो कैसे अच्छे से खिल सकते हैं। तो इसी श्रृंखला की ये वीडियो है और बहुत सारे लोगों के कमेंट्स रहते हैं कि गुलाब बढ़ नहीं रहे हैं, बिल्कुल ग्रोथ नहीं हो रही है या पत्तियाँ भी कम हैं, या कभी-कभी ऐसा होता है कि अचानक से गुलाब में ग्रोथ होनी ही बंद हो जाती है, लंबे समय तक गुलाब की कोई ग्रोथ ही नहीं होती है। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे और दो ऐसे fertilizer का कॉम्बिनेशन बताऊंगी, इनके क्या यूज हैं और इनको किन-किन अन्य खादों के साथ दिया जा सकता है, इनके फ़ायदे क्या, नुकसान क्या, इसी के बारे में बात होगी। तो आज की जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट है। आज की वीडियो में जो मैं कॉम्बिनेशन आपको बताने वाली हूँ गुलाब के लिए, वो छोटे पौधों में तो और भी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट लाएगा। यानी कि आपके पौधे छोटे हैं और नए-नए आपने लगाए हैं तो उसमें उसके उसके जो रिजल्ट हैं, वो ग्रोथ है, वो बहुत अच्छी आएगी। फूलों की संख्या को भी बढ़ाएगा और गुलाब के पौधे को घना भी बनाएगा। तो मैं बात कर रही हूँ NPK 19 19 19 खाद की और उसको पौधों में कैसे प्रयोग करना है और कितना यूज करना है, उसके फ़ायदे क्या, नुकसान क्या, ये सब के बारे में ही बात होगी अब। तो अब जान लेते हैं कि ये NPK 19 19 19 होता क्या है। एक बेसिक जानकारी जान लेते हैं, डिटेल में मैंने इस पर वीडियो बनाई हुई है। और ये गुलाब के पौधे में खास करके ये किस तरह से काम करता है। तो NPK में एन नाइट्रोजन है, पी फॉस्फोरस है और के पोटेशियम है। ये एक ऐसे न्यूट्रिएंट होते हैं जो कि लगभग सभी जितने भी पौधे हैं उसमें सबसे ज़्यादा तौर पे ये इस्तेमाल होते हैं और इनके बिना हम प्लांट की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। पौधों के विकास के लिए ये तीनों तो बहुत ही आवश्यक हैं, इनके बिना पौधों की ग्रोथ नहीं हो सकती है, हम इसमें कोई फल फूल और पत्तियां नहीं ले सकते हैं। तो एक ये थी बेसिक जानकारी। बैलेंस NPK ये कभी 19 19 के 19 की मात्रा में आता है, कभी कभी 20 20 20 की भी मात्रा में आता है। इसके रंग कभी सफ़ेद होते हैं, कभी गुलाबी रंग के होते हैं और कभी हरे या नीले रंग के होते हैं। तो ये किसी भी रंग में हो, आप किसी भी अच्छी कंपनी के, बहुत सारी अच्छी कंपनियां हैं, इसके आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एक रासायनिक खाद होती है और लेकिन इसके बेस्ट रिजल्ट देखे गए हैं। NPK 19 19 19 या 20 20 20 के बेस्ट रिजल्ट देखे गए हैं गुलाब में। तो अब जान लेते हैं कि ये क्या काम कैसे करता है, हमारे जो गुलाब के पौधे हैं उसमें ये NPK काम कैसे करता है। एन यानी नाइट्रोजन, जो कि गुलाब की ग्रोथ के लिए पत्तियां लाने में सहायक होता है। गुलाब या किसी भी प्लांट के में जब हम इसका इसको डालते हैं तो इस ये ग्रोथ लाने में, पत्तियाँ लाने में नाइट्रोजन की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो ये जो नाइट्रोजन है इसमें वो इसको फुलफ़िल करता है। अब बात करते हैं फास्फोरस की, तो फास्फोरस पौधों की जो चौड़ाई है उसको बढ़ाता है, जड़ों की विकास में बहुत ज़्यादा सहायक होता है, क्योंकि फास्फोरस की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है गुलाब के पौधे को। और जो इसमें के है, 19 19 19 में के है जो, वो पोटाश है और पोटाश सभी न्यूट्रिएंट का राजा है। पोटाश की अच्छी मात्रा होने से जो नाइट्रोजन और फास्फोरस है वो बेस्ट रिजल्ट देते हैं और फूलों का रंग और साइज भी बढ़ाता है ये पोटाश। सर्दियों के मौसम में खास करके इसका इस्तेमाल किया जाता है, इससे ये ठंड से भी पौधों को बचाता है। तो ये हो गई एक बेसिक जानकारी कि N P K nineteen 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 पौधों में कैसे काम करेगा। किसी भी fertilizer को हमें ज़रूर जानना चाहिए कि इनके जो इनमें बेसिक क्या क्या है और ये प्लांट में कैसे काम करता है, इसको ज़रूर जानना चाहिए और इनके फ़ायदे और नुकसान तो बिल्कुल जान लेना चाहिए। और दूसरा जो fertilizer हम यूज़ करने वाले हैं वो है आपका Epsom salt. Epsom salt एक ऐसा न्यूट्रिएंट है जिसका इस्तेमाल हम लगभग सभी पौधों में कर सकते हैं। पौधों का रंग जो हरा रंग होता है, यानी क्लोरोफिल के कारण ही ये पौधे हरे होते हैं, पत्तियाँ जो हैं हरी होती हैं, वो सूर्य की रोशनी में भोजन बनाता है जिससे कि ये ग्रीनरी बनी रहती है। तो इसमें ये Epsom salt जो है वो बहुत अच्छा काम करता है, यानी क्लोरोफिल बनाने की जो प्रक्रिया है उसको फास्ट कर देता है, जिससे कि पौधा सूर्य की रोशनी में खाना अच्छा बना पाता है और जिस जब खाना अच्छा बना पाएगा तो हर तरह के पोषण वो अपने जो भी ऊपर के जो प्लांट हैं, फ्लावरिंग, फ्रूटिंग जो भी हो रही है वो बहुत अच्छे से हो पाएगी। तो Epsom salt का गुलाब में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है और अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो आपको भी ज़रूर करना चाहिए, बेस्ट fertilizer होता है। तो आज मैं ये कॉम्बिनेशन आपको बना करके दिखाऊंगी। तो अब हमें N P K nineteen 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 को एक ग्राम और Epsom salt को आधा ग्राम लेना है। एक लीटर पानी में घोलिए और आप किसी भी प्लांट में फोलियर स्प्रे करें या मिट्टी में दें, दोनों तरह से दिया जा सकता है। मैं ज़्यादातर प्रेफर करती हूँ इसका फोलियर स्प्रे करने के लिए, क्योंकि मिट्टी में ऑर्गेनिक fertilizer भी देने चाहिए। तो आप फोलियर स्प्रे करते हैं तो भी इसके बेस्ट रिजल्ट हैं, पत्तियों से भी भोजन ले लेता है पौधा। तो इस तरह से एक ग्राम आप N P K nineteen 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 और Epsom salt को आधा ग्राम लेना है, एक लीटर पानी में घोलना है और पूरे प्लांट्स में स्प्रे कर देना है। मिट्टी में भी चाहें तो आप मिट्टी में भी दे सकते हैं। इसे हम कितने दिनों के अंतराल पे यूज करें, तो पंद्रह दिनों के अंतराल पे मैं यूज करती हूँ, इसके बेस्ट रिजल्ट हैं। और इस साल अभी जब सीज़न शुरुआत हो रहा है तो अभी मैं ये पहली बार दे रही हूँ, लेकिन यह है कि फूल मेरे यहाँ अच्छे गुलाब के आए हुए हैं, बहुत सुंदर फ्लावरिंग हो रही है।
अगर आप पहली बार इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसे एक ग्राम के बजाय आधा ग्राम ही यूज करें और ये पौधों के साइज के हिसाब से भी ये fertilizer दिया जाता है। जैसे बहुत छोटे पौधे हैं तो आप हाफ ग्राम पहली बार अगर दे रहे हैं तो हाफ ग्राम दीजिए। प्लांट जब ये लेने लगेगा, fertilizer लेने लगेगा, तब आप धीरे धीरे इसकी मात्रा बढ़ा करके एक ग्राम कर सकते हैं। एक ग्राम से ज़्यादा देने की आवश्यकता मुझे लगता है नहीं रहती है। कई लोगों को मैंने देखा है दो से तीन ग्राम भी देते हैं, लेकिन इतनी आवश्यकता इस तरह के fertilizer देने की नहीं है, क्योंकि ये ऑर्गेनिक नहीं है, ये रासायनिक खा, खादें होती हैं। तो इनके थोड़े बहुत हम, जैसे चूँकि हमें गुलाब के पौधे केवल फूल लेने के लिए ही होते हैं, तो हम इनमें इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसके नुकसान की बात कर लेते हैं। कभी भी इसकी अधिक मात्रा अच्छी देखी नहीं गई है। बहुत बार होता है कि आपने फोलियर स्प्रे किया, अगर मात्रा ज़्यादा है तो पत्ते तुरंत पीले हो जाते हैं अगले ही दिन, लेकिन घबराने की बात नहीं है, प्लांट मरेंगे नहीं। केवल पत्तियां अगर पीली हुई हैं, कुछ पत्तियां पीली होंगी, वो गिरेंगी और नए पत्ते आ जाएंगे। तो इसके एक ये नुकसान है। और दूसरा नुकसान ये है कि कभी बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज करते हैं तो पौधे आपके थोड़े-थोड़े नाजुक हो जाएंगे, तो वो किसी भी तरह के पेस्ट अटैक भी हो सकता है और ज़्यादा ठंड होने पे दिक्कत हो सकती है। अगर अभी-अभी नर्सरी से आपने पौधे लाए हैं और गमले में लगा रहे हैं तो आप जब पहला पानी देते हैं तो उसमें Epsom salt को एक ग्राम एक लीटर पानी में घोल करके उसकी मिट्टी में जब आप पानी देते हैं तो पहला पानी आप Epsom salt का देते हैं गुलाब के पौधे में, तो इसका स्ट्रेस कम हो जाता है। और इसे जब भी हम शुरुआत करें N P K nineteen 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 की, तो जैसे हमने प्लांट लगा दिया और पंद्रह दिन इंतज़ार करें और जब देखें उसमें नई नई नोट्स निकलने लगती हैं, छोटी छोटी पत्तियां निकलने लगें, तब आप N P K nineteen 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 का फोलियर स्प्रे करें। इसके जो बेस्ट रिजल्ट हैं वो छोटे प्लांट में ज़्यादा देखे गए हैं। तो जब पौधे छोटे रहते हैं तो आप इसे गुलाब के पौधे में दे सकते हैं। और अन्य जो आपने सीजनल पौधे लगा रखे हैं और लगा दिया है आपने, उसकी कोई बढ़त नहीं है। सीजनल पौधे जैसे पिटूनिया, डैंथस, कैलेंडुला और जितने भी तरह के पौधे हैं जिनके नाम अभी मैं नहीं ले पा रही हूँ, बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो, तो उन पे भी आप इस तरह के फोलियर स्प्रे कर सकते हैं। क्वांटिटी आप बहुत कम रखें क्योंकि बहुत छोटे पौधे हैं, उनको इतने भोजन की आवश्यकता नहीं है। जैसे हम छोटे बच्चे को बहुत ज़्यादा भोजन नहीं करा सकते हैं, बहुत थोड़े से में ही उसका पेट भर जाता है। बस उसी तरह से हमें अपने जो छोटे पौधे हैं उसमें कम क्वांटिटी में fertilizer देने चाहिए। इससे इनकी ग्रोथ अच्छी रहती है और इनकी जो बढ़वार है वो बहुत तेज़ी से होती है। तो ये दो fertilizer का कॉम्बिनेशन आप बहुत अच्छे से दे सकते हैं और निश्चिंत होकर के दे सकते हैं, कोई भी आपके प्लांट ख़राब नहीं होंगे। इसके अलावा आप इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट भी मिला सकते हैं और किसी भी तरह का जो फंजीसाइड है वो भी मिला करके आप स्प्रे कर सकते हैं N P K nineteen nineteen में। इसमें इससे कोई नुकसान नहीं होता है। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। और मेरे चैनल में नए हो तो गार्डनिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए मुझे सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। नमस्ते फ्रेंड।